हेलो फ्रेंड्स आज मैं परवत राज हिमाले से जुरी कुछ अनोखे महत्यपुन बाते से और आप से करना चाहती हूँ यह दक्षिन एसिया के लोगों के लिए काफी माइने रखता है इससे पहले आप मेरे यूटूब चैनल जी के नोलज को तुरन सस्क्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें हिमाले संस्क्रिट के दो सब्द हिम मतलब बर्फ और आले मतलब अस्थल से मिलकर बना हुआ है प्राचिन काल में हिमाले हमारे साधू सन्यासियों को अपनी तपो भूमी बनाने के लिए आकरसित किया करता था आजकल परवतारोही इसे एक चुनोती के रूप में सेल्यूट करते हैं हिमाले की खुबसूरती उसकी बिवितता में है यहां उची उची चोटियां, कई किलोमीटर लंबे ग्लेसियर, अथा गहराई लिए जील और ताजे पानी की नदियां, जटिल भू गर्वित सरचनाएं और अधिते जीव जन्तु, पेर पौधे इसे प्राकृतिक तोर पर चमतकारी बनाते हैं हम लोगों के मन में यह भाव उठता है कि आखिरकार हिमाले परवत का निर्मान कैसे हुआ होगा दोस्तों आप जानते हैं, आज जहां हिमाले वहां कभी टैथिस नाम का सागर हुआ करता था यह जोरासिक काल करीब 20 से 40.5 करोर साल पहले की बात है यह सागर दो बिसाल भूखंडों से घिरा हुआ था, एक तरफ यूरोसिया था तो दूसरी ओर गोडवाना लैंड एडिस प्लेट ये दोनों भूखंड करोरो सालों में एक दूसरे की ओर गती करते गए उधर टैथिस सागर के पानी में गाद जमा होने लगा और पानी धीरे धीरे कम होता चला गया दो बिरोधी दिसाओं से परने वाले दबाव के कारण सागर में जमी मिट्टी गाद आदी की परत भी उपर की ओर खिसकती चले गए यह क्रिया निरंतर चलती रही और करिब धाई करोर साल पहले इसी क्रिया के परिनाम सरुप हिमाले का निर्मान हुआ आज भी हिमाले फाइब मिलिमीटर उपर उठ जाता है एडीस प्लेट आज भी 65 मिलिमीटर सालाना की गती से गती सील है इसी के फस्वरुप हर साल हिमाले की उचाई फाइब मिलिमीटर बढ़ जाती है बर्फ के मामले में भी यह अंटलांटिका और आकरटिक के बाद सबसे ज़्यादा बर्फ हिमाले परवस्रिंखला में ही जमा होता है यहां कम से कम 15,000 विसाल का एक गलेसियर है इसमें गंगोतरी और यमोनोतरी जैसे गलेसियर सामिल है दोस्तों मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें और चैनल को सस्क्राइब करना न भूलें